Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड। और आज दिन है संडे। <clears throat> मैं आज सोच, सुबह ही सोच, कल ही सोची थी कि सुबह उठूँगी तो ब्लॉग्स अच्छे से एकदम फ्रेश वाला ब्लॉग बनाऊँगी, पर <laughs> ऐसा नहीं हो पाया। मेरा तबीयत बहुत ज़्यादा, रात से ही मेरा तबीयत ख़राब लग रहा था हमको। पता नहीं मैं इतना धीरे धीरे बोल रही हूँ, आप लोग का आवाज़ जा भी रहा होगा कि नहीं। वैसे मैं <clears throat> ये मेरा छोटा बेटा है, तो मेरा गला जो है ना काफ़ी ज़्यादा पेन कर रहा है और कफ का प्रॉब्लम मुझे बहुत ज़्यादा हो गया है। मेडिसिन मैं ज़्यादा खा नहीं सकती, आप सबको पता ही है अभी जो सिचुएशन चल रहा है, क्योंकि डॉक्टर साहब ने कंसल्ट भी किया है तो उन्होंने कहा है कि आप कोई मेडिसिन नहीं खा सकती, आप गर्म पानी पीजिए, काढ़ा बना के पीजिए, बट दवाई नहीं खाना है। तो <clears throat> मेरे तो सुबह मुँह से बोला नहीं जा रहा था, रात भर मैं सो नहीं पाई हूँ। मैंने उठ उठ के गर्म पानी कर कर के मैं पी रही थी, क्योंकि मेरा मतलब जैसे सो रही थी ना मुझे वॉमिटिंग हो जा रहा था कफ की वजह से, एंड गले में पेन बहुत ज़्यादा हो रहा था मुझे। तो जब मेरी मेड आई है और उसने मुझे देखा है तो उसने मुझे कहा है कि दीदी आप चूना गर्म करके लगा लो। तो उसने चूना को ना गर्म करके और फिर मुझे लगाई है, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा आराम मिला है। फिर मेरी फ्रेंड का भी कॉल आया तो उसने <clears throat> मैं उसका फ़ोन नहीं उठा पाई थी, फिर उसने मैसेज करके मुझे ये बात बताया कि गरम तेल को थोड़ा सा मतलब गैस पे सेक सेक के गला सेको, आराम मिलेगा। तो अभी मैं वो भी करूँगी, लेकिन <coughs> पहले मैं नहा लेती हूँ कि थोड़ा सा फ्रेश फील करूँगी, फिर ब्लॉग जो स्टार्ट करूँगी। अभी ये मेरे घर में ना नाश्ता बना है ना खाना बना है, कुछ नहीं बना है हस्बैंड। और जब मेरा बनाएंगे बेटा, अभी बनाएंगे, पास्ता भी बना के देंगे अपना बेटा को।
कुछ तो बनाना पड़ता है ना। वो पास्ता
और जब भी मैं ज़्यादा बीमार रहती हूँ ना, एक मिनट, जब मैं मैं ज़्यादा बीमार रहती हूँ ना, हस्बैंड का इतना सारा ऑफ
आप लोग क्वालिटी लगाना है। आप लोग क्वालिटी।
हस्बैंड का इतना सारा ऑफिस का काम हो जाता है ना कि मतलब वो ऐसा भी नहीं होता कि घर पे रह पाए, तो काम तो करना पड़ेगा। सो एनीवे चलिए अभी मैं पहले नहा के फ्रेश होती हूँ, उसके बाद ब्लॉग को कंटिन्यू करूँगी। तो उसके बाद मैं सीधे गई बालकनी में और <clears throat> मेरे गले का स्थिति ना <laughs> थोड़ा सा ठीक हो गया था, बट फिर वैसे ही हो गया है। मैं सोची वॉइस ओवर कर लेती हूँ क्योंकि ब्लॉग जाएगा इस वजह से। एंड ये आंवला है, आंवले का अचार बनाया है। पतिदेव इसको उबाल दिए थे, बाकी मसाले वसाले तेल वेल डाल के मैं इसको धूप में डाली हूँ। इसका अचार जो है खाने में ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। चावल रोटी पराठे किसी के साथ भी, भी अपना इसको खा सकते हो। मुझे बहुत अच्छा लगता है, हस्बैंड को भी अच्छा लगता है।
तो धूप में रख दी थी क्योंकि धूप काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो रहा था और उसके बाद ये जो मेरी मेड है वो बर्तन वर्तन धो के गई थी तो सारे बर्तन को लगा देती हूँ रैक में और साथ ही साथ में ये लौकी जो है वो कट कर लेते हैं। समझ में नहीं आ रहा था कि क्या बनाऊँ, नहीं बनाऊँ। फिर सोची कि चलो लौकी की सब्ज़ी, भिंडी की भुजिया और रोटी जो है ना वो बना लूँगी। कभी कभी आप लोगों के साथ भी ऐसा होता होगा ना कि समझ में नहीं आता होगा क्या सब्ज़ी बनाए। हम हाउस वाइफ्स के लाइफ में तो ये होता ही है कि क्या बनाए क्या बनाए, ऐसा लगता ही है। और जब बीमार रहते हैं तो और भी समझ में नहीं आता कि क्या बनाए जो झटपट में बन जाए। मेरा गला का मतलब इतना बेकार स्थिति है ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। अभी जब मैं वॉइस ओवर करने बैठी हूँ, इवनिंग का टाइम है अभी, चाय वाय बनाया मैंने, आपको इस ब्लॉग में देखने को मिलेगा ही। तब तक मैं ब्लॉग्स थोड़ा सा एडिट भी कर दी थी आ, क्योंकि ये ब्लॉग मुझे आज ही भेजना था। अभी एक दो दिन ना मुझे सच बताऊँ तो टाइम लगेगा अपनी रूटीन में आने में। और मेरे लिए तो सबसे टेंशन ये है कि रिशांक एक दो दिन में स्कूल जाएगा, उसके हिसाब से मुझे उठना वो मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट होने वाला है फ़िलहाल एक दो दिन में। पर करना है, कैसे भी हो ही जाएगा। यहाँ पे मैं आ गई हूँ लौकी की सब्ज़ी बनाने के लिए। बहुत ही सिंपल तरीके से लौकी की सब्ज़ी बनाती हूँ। आप लोगों के साथ बहुत बार मैंने शेयर भी किया है। एक बात बताऊँ आप लोग के साथ, इस टाइम पे ना मैं थक गई हूँ। अब मैं सोच रही हूँ कि कितना जल्दी ये एक महीना मेरा पार हो जाए और मेरी डिलीवरी हो जाए। और मतलब एक टाइम पे इंसान थक जाता है यार, आप समझ सकते हो। वैसे मैं भी ना थक गई हूँ, मुझे अब ऐसा लग रहा है कितनी जल्दी मेरी डिलीवरी जो है वो हो जाए। और मतलब क्योंकि इस सिचुएशन में ना कोई मेडिसिन्स खा सकते, पूरे बॉडी में इतना ज़्यादा मेरे पेन है, इतना ज़्यादा पेन है, लेकिन मेडिसिन्स भी ज़्यादा नहीं खा सकते। ज़्यादा क्या, मुझे तो डॉक्टर ने पूरा मना किया मेडिसिन नहीं खाने के लिए। नहीं तो अभी जैसे मेरा गले का प्रॉब्लम है, मैं फटाफट से मेडिसिन मंगाती खाती, लेकिन वही चीज़ हो जाता है कि आप जो चाहो वो नहीं हो पाता है फ्रेंड। सो एनीवे, यहाँ पर मैंने लौकी चढ़ा दिया है, सरसों का तेल, हरी मिर्च, जीरा और प्याज का तड़का लगा के। लहसुन नहीं डाली हूँ, लहसुन में भी अब डाल सकते हैं फ़ौरन में। और उसके बाद जब प्याज अच्छे से भुन गया है, मैं उसमें लौकी डाल के हल्दी नमक डाल देती हूँ। थोड़ा सा <coughs> भुन जाएगा, उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, एकदम थोड़ा सा, और दो तीन सीटी देने देंगे। बहुत अच्छे से कद्दू जो है ना वो बन जाता है। इसके बाद <clears throat> भिंडी की भुजिया बनाएंगे।
<clears throat> आटा मैंने लगा दिया है गूँथने के लिए। और ये मेरी फ्रेंड ने बताया मुझे कॉल करके कि हाथ में ना गरम तेल लगा के गैस पे सेक सेक के गले को सेको, बहुत आराम मिलेगा। तो जैसे उसने बताया मैंने वैसे ही किया है। क्योंकि होता है यार, पता है आपको अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा है, अगर कोई आपको बता रहा है आपके अच्छे के लिए, तो आपको एक बार वो करना चाहिए। तो बस मैंने भी किया, थोड़ा बहुत सा आराम मिला, लेकिन फिर मेरा गला वही हो गया है। मौसम भी इतना चेंज हो रहा है ना, कभी धूप, कभी ठंडा, कभी गर्मी, मतलब ऐसा हो रहा है। तो बस यहाँ पे कढ़ाई में मैंने डाल दिया सरसों का तेल, एक हरी मिर्च, भिंडी की भुजिया बनाऊँगी थोड़ी सी। कितनी भी बीमार हो, खाना तो खाना ही है। और बाहर का खाना आप कितना दिन खाओगे? और मैं जब बीमार होती हूँ ना तो मुझे बाहर का खाना उतना पसंद भी नहीं आता है, झूठ मूठ का पैसे बर्बाद हो जाता है। अभी मैं कैसे आराम आराम से वॉइस ओवर कर रही हूँ, आप लोग मेरी प्रॉब्लम को समझ सकते हो। तो जी मैं भिंडी का भुजिया बनाई, रोटी बनाई, खा वाली। खाने के बाद ना मैं सो गई, मेरी हिम्मत ही नहीं हुआ कि मैं कुछ कर पाऊँ। फिर मैं शाम को उठी हूँ जब मेरी मैड आई है। सेकंड टाइम में वो आती है सिर्फ झाड़ू और बर्तन करने के लिए। तो उसके बाद मैंने थोड़ा अपना फेस वॉश किया, क्योंकि मैं पूरे आ, मतलब सर में विक्स लगाई हुई थी, सर में भी बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था। उसके बाद थोड़ा बहुत सा ये सोफ़ा वोफ़ा जो था वो मैंने ठीक किया। अभी तो मेरा ब्लॉगिंग आप लोग के साथ ऐसे ही चल रहा है। <laughs> एक प्रॉपर रूटीन <clears throat> कब <coughs> होगा पता नहीं, उम्मीद है कि एक दो दिन में कर लूँगी मैं। शाम का टाइम हो गया हुआ है, देख सकते हैं अंधेरा हो गया है, दिया जलाने का टाइम हो गया है। बालकनी में बस थोड़ा देर टहलूँगी और जाऊँगी दिया जलाने। और पता है आप अकेले रहते हो ना तो आप थोड़ा ज़्यादा बीमार फील करते हो, सेम चीज़ वही है। हस्बैंड आ जाते हैं तो थोड़ा अच्छा लगता है, उनसे बातें बातें करती हूँ। और अभी तो मुँह से आवाज़ ही नहीं निकल रहा है तो क्या बातें <laughs> करूँगी। बस यहाँ पे मैंने दिया हुआ जला दिया है। मंदिर की भी साफ़ सफाई करनी है, लेकिन हस्बैंड को भी टाइम नहीं मिल रहा है और मेरा तो मैं तो बीमारी हूँ, क्या बताऊँ। तो पूजा पाठ करने के बाद मैं आ गई थी। मैं सोई हुई थी ना तो मेरा मुझे तो नींद आ गया था, बट रिशांक तो खेलते रहता है। मुझे मेरे बेटे की सबसे अच्छी चीज़ यही लगता है कि वो अकेले खुद से खेल लेता है, उसके पास जितने टॉयज़ हैं या फिर घर के सामान को ही लेके खेल लेता है। मैं उसको नहीं डांटती बोलती हूँ, क्योंकि एक तो मैं बीमार हूँ, वो किसके साथ खेलेगा, है ना।
तो वो अकेले खेल लेता है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं होती, परेशानी नहीं कि चलो यार बच्चा अकेले खेल ले रहा है, थोड़ा सा फ़ोन वोन भी देख लेता है। उसके बाद यहाँ पे मैं अपने लिए लाल चाय बनाने आ गई थी। रिशांग के कपड़े थे कुछ, उसको मैंने फ़ोल्ड करके उसमें डाल दिया है। तो लाल चाय में आपको पता ही है बेसिकली गोटा गरम मसाला जितना भी होता है ना, सब मैं डाल के, तेज़पत्ता डाल के, अदरक नहीं था क्योंकि मुझे वॉइस ओवर करना था तो थोड़ा सा तो आवाज़ मुँह से निकले तभी तो <laughs> आप लोग तक जाएगा। तो मैं सोची कि थोड़ा सा ये पीती हूँ कड़क वाली चाय, अपनी लाल चाय कड़क वाली। तो बस इनको अच्छे से उबालना है। अदरक नहीं था, नहीं तो अदरक भी मैं डालती। सो बस यहाँ पे थोड़ी सी चाय पत्ती डाली है क्योंकि लाल चाय में ना ज़्यादा चाय पत्ती नहीं डालते हैं। सो बस ये मेरा बन चुका है, चाय रेडी हो चुका है। इसी के साथ आज का ब्लॉग जो मैं एंड करती हूँ और आप लोग के साथ मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। Thank you so much for watching my video guys, love you, take care, अपना ध्यान रखिएगा, हंसते रहिए।